हाई मैं हूँ अपूर्वशेट और आज हम बात करेंगे एक ऐसी गलती के बारे में जो कि ITC के शेरोल्डर्स कर रहे है जी हाँ दोस्तों ये मैंने अब्जर्व किया है कि ITC के शेरोल्डर्स एक बहुत बड़ी गलती कर रहे है और मैं ये नहीं चाहता कि आप भी वो गलती दोहराए तो इस वीडियो में मैं ये गलती क्या है इसके बारे में बात करूंगा अब ITC के शेर्स सबको पता है कि पिछले कुछ सालों में अंडर परफॉर्म कर रहे हैं बीसी एफम सीजी इंडेक्स को भी अंडर परफॉर्म कर रहे हैं और निफ्टी को भी अंडर परफ है जो कि कुछ मेहनत के बाद निकल तो गई वह रेंज से लेकिन ITC का स्टॉक बहुत सालों से उसी रेंज में पड़ा है अब ITC पिछले चार-पाथ साल में कंपनी अच्छी खासी प्रॉफिटेबल है सेल्स भी है तो एवरीटिंग इस नाइस बट डिस्पाइड डाट इ जाती है जैसे की टबैको एक डिकलाइनिंग इंडस्ट्री है इसजी इन्वेस्टमेंट्स की वज़े से ITC का स्टॉक नहीं चल रहा है तो यह बहुत सारी चीज़े हैं और मैं इन चीजों के बारे में बहुत लोगों ने बहुत सारी बाते की है तो मेरा यह जो वीडियो ह लिए अब ITC के शेर होल्डर होने का मतलब क्या है ITC के शेर होल्डर होने का मतलब यह कि आपको ITC पे confidence है you have faith in ITC and that's why you are holding on to that stock right तो अगर आप ITC का स्टॉक होल्ड करके रख रहे हो तो यह वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए और यह गलती आपको बिल्कुल भी नहीं दोरानी चाहिए तो अब पिछले कुछ 5-6 सालों में एक बहुत अच्छी चीज जो ITC के साथ हुई है वो है कि ITC ने बहुत ही अच्छे खासे डिविडेंट्स दिये और हाली के दिनों में तो डिविडेंट्स और भी ज्यादा बढ़ के आ रहे है इन फैक्ट अभी कुछ दिनों के पहले ही ITC ने फिर से 5-75 पैसे का डिविडेंट अनाउंस किया और डिस्ट्रिब्यूट भी किया तो ITC में डिविडेंट्स की जैसे कि एक कहतो बाड़ आ गई है अब बहुत सारे लोग यह गलती करते हैं कि इस डिविडेंट्स को वह री इन्वेस्ट नहीं करत अब इसका एक सिंपल रीजन में आपको बताऊं तो ITC का जो रिटन ऊन एकुटी है रिटन ऊन एकुटी यह वो होता है कि एकुटी शेर ओलर्डर्स को कितना प्रॉटिट मिल रहा है कितना पैसा मिल रहा है तो ITC का रिटन और एकुटी रेशियो इस 21 परसेंट तो ITC हर 100 रुपय पे 21 रुपया अपने शेरोल्डर्स को कमा के दे रहा है तो 21% का ब्याच तो कहीं पे भी नहीं है तो आप सेविंग्स अकाउंट में वो पैसा रहने दे के तीन या चार्ज परसेंट कमा रहे तो ऐसा क्यों करना चाहते है तो लेकिन अगर आप आप ITC का स्टॉक होड करके रख रहे हो तो इसका मतलब है कि यू स्टिल हाव दा फेट इन अट स्टॉक देन वाइन आट अट तो इसी लिए मैं कहता हूं कि अगर आप कंविंच्ट हो के कि ITC अगले पांच या दस साल तक रहेगी और कंपनी ग्रो करेगी और कंपनी के फिनेंशल परफॉर्मेंस अगर ग्रो करेंगे तो उसका स्टॉक प्राइस वह भी बढ़ने लगेगा तो इफ यू हाब आट सोड़ ओफ फेट देन वाइर यू नॉट री इंवेस्टिंग देवेडेंट तो अब मैं एक सिंपल एक्जामपल के साथ समझाता हूं कि री इंवेस्टिंग देवेडेंट क्यों इतना इंपोर्टेंट है तो चलिए अब यह एक एक्सेल शीट देखते हैं जो की मैंने बना के रखी है तो आप मान लीजे कि आपने चार साल पहले ITC का स स्टॉक खरीदा था तो एक्जाक्ली ओन 2 जून 2017 आपने 1000 शेर खरीदे और 286 रुपे में यह स्टॉक खरीदा था तो आपका टोटल इंवेस्टमेंट हो गया 2,86,000 रुपे अब इसके बाद ITC ने एवरी येर आपको डिवेडेंट दिया है तो 5 जून 2017 ठीक मदब 3 दिन क के बाद ITC एक्स डिवेडेंट हुआ और आपको तभी 4 रुपे 75 पैसे का डिवेडेंट मिला तो 1000 शेर के हिसाब से आपको मिले 4,750 रुपे अपने उस दिन के प्राइस के हिसाब से जितने भी स्टॉक अवेलेबल था वो खरीद लिया तो 16 कॉंटिटी ऑफ दे स्टॉक य शेर खरीद लिया और आप यह ऐसा करते गए तो हर साल जब आपको डिवेडेंट मिला आपने वो डिवेडेंट फिर से कंपनी में लगा दिया तो आपको 2021 में आपकी कॉंटिटी अब ITC के शेर की हो गई 1170 तो आपने चार साल पहले भले ही 1000 शेर खरीदे थे लेकिन बिना एक रुपया लगाए आपके पास अभी 170 कॉंटिटी और आड हो गई है तो आपके पास 1170 शेर आपके पास अभी अकाउंट में हैं तो आपको टोटल जो डिवेडेंट मिला इस दौरान वो था 38,798 रुपए और आपने वो अमॉंट फिर से स्टॉक में लगा दी तो अब यहां पे दो सिनारियो मैंने बनाए है तो पहले सिनारियो में क्या है कि आप डिवेडेंट री इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं तो क्या हुआ तो आपको यहां पे इनिशल इन्वेस्टमेंट आपकी दो दो लाग 6,000 रुपए की थी आपने जो शेर आपके पास फि अपर छारीब चल रहा है तो दो लाग 11,000 रुपए की आपकी करन्ट वैल्यों हो गई अपका टूटल इन्वेस्टमेंट इंक्लूडिंग तो आपकी टूटल वैल्यू आफ इन्वेस्टमेंट इन्क्लूदिंग दो करेंट वैल्यू आपको फिलाल नोशनल लौस हो रहा ह अब अगले केस में आते हैं यहां पर डिवेडेंट री इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपकी इनिश्यल इन्वेस्टमेंट हो गई 2,86,000 रुपे आपके पास अभी 1170 शेर अवेलेबल है तो आपकी टोटल वैल्यू आफ इन्वेस्टमेंट हो गई 2,46,870 तो आपका नोशनल लॉस फिलाल है 39,130 तो दोनों ही अमॉंट लगबग लगबग सिमिलर है ज्यादा फरक नहीं ती हजार रुपे का फरक है अब फरक आता कहां पर है तो अब अगर मान लीजिए ITC की कीमत एक साल बाद हो जाती है 400 रुपे विच इस वेरी मच पॉसिबल तो अगर 400 रुपे हो गए तो आपको हजार शेर के हिसाब से आपकी new value of investment हो जाएगी 400 रुपे विच विल बी substantially higher than your initial investment तो आपको नोशनल profit और loss जो होगा वो यहाँ पे initial investment minus the current value of investment and plus you can add the dividends तो आपकी जो नोशनल profit या loss होगा वो होगा 1,52,000 रुपे लेकिन जो अगला case है जहाँ पे हमने dividend reinvest किया है तो अगर आपने dividend reinvest किया है तो आपकी जो current value of investment होगी वो होगी 4,68,000 रुपे और आपका नोशनल profit या loss होगा वो होगा 1,82,000 रुपे विच विल बी substantially higher than your profit which would have been when if you would have not invested the dividend तो यह सीधा सीधा आपको 30,000 रुपे का यहाँ पे benefit है और इसकी खास बात यह है कि मान लीजिए अगर stock बहुत ही अच्छा करने लग गया तो यह difference बढ़ता जाएगा आपको जो stock hold करने से जो benefit मिलेगा या additional stock purchase करने से जो benefit होगा वो काफी बढ़ा होगा तो जैसे कि इस particular case में आप देख रहे होगा अगर 600 हो जाता है तो नोशनल profit आपका 3,52,798 होगा अगर आपने dividend reinvest नहीं किया लेकिन अगर आपने dividend reinvest किया है तो आपका नोशनल profit होगा 4,16,000 रुपए विच विल बी substantially higher तो आइडियली वेनेवर यू हाव confidence in a stock यू मस्ट reinvest the dividend in that same stock this is a ideal strategy to follow तो अगर आप ITC के shareholder हो और अगर आपको ITC में faith है तो आप उसका dividend अपने savings account में मत पड़े रहने दीजिए उसको reinvest कीजिए that is the ideal thing to do तो जैसे कि हमने देखा over a period of 4 years आपके पास 170 quantity essay it is virtually free आपको dividend में से ही वो quantity purchase करने तो आपने एक नया पैसा नहीं लगाया लेकिन फिर भी quantity दीरे दीरे बढ़ रही है तो over a period if you keep on doing this तो आपका जो net return होगा stock में if the stock continues to perform and it performs over a longer period तो आपका जो overall benefit होगा वो काफी अच्छा और बढ़ा होगा तो प्लीस consider this and don't make this mistake which most of the other shareholders are doing so मैं आशा करता हूं कि आप इस particular चीज पर गौर करेंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे like कीजिए शेर कीजिए और भी जो आपके friends या family members जो की ITC के shareholders है तो उन्हें यह वीडियो खास भेजी है so that's all for today thanks a lot and have a nice day की आपके है और भी जो को वैं कैसो झाल झाल